और एक बार ये हो जाने के बाद क्या होगा, आपके flutterflow प्रोजेक्ट में firebase इंटीग्रेट हो चुका है, ठीक है। तो hey everyone, welcome back to our channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम अपने flutterflow के एप्लीकेशन में firebase को कैसे इंटीग्रेट करते हैं, ठीक है। बहुत ही सिंपल स्टेप है, आप फॉलो करो और ये कुछ ही स्टेप्स में कंप्लीट हो जाएगा। सिंपल आप क्या करना है, आपको सेटिंग्स में जाना है और आपको आना है प्रोजेक्ट सेटअप में और firebase में। अब यहाँ पे डाल दो प्रोजेक्ट आईडी, लेकिन एक मिनट, हमने प्रोजेक्ट की आईडी कैसे पता होगी, क्योंकि हमने firebase में कोई प्रोजेक्ट अभी तक बनाया ही नहीं है। तो सबसे पहले क्या काम है, पहले प्रोजेक्ट बना लो firebase में, उसके बाद इंटीग्रेट कर लेना flutterflow में। तो सिंपली मैं इसको हटाता हूँ और चलते हैं पहले प्रोजेक्ट क्रिएट करने firebase में। मैं जाता हूँ यहाँ पे और ये कंसोल आप अगर लॉग इन कर लो firebase में, ये कंसोल आपको शो हो जाएगा। मैं क्रिएट प्रोजेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे नाम देना है आपको, कुछ भी नाम दे सकते हो। मैं यहाँ पे देता हूँ flutterflow प्रोजेक्ट, ठीक है। और मैंने किया कंटिन्यू और यहाँ पे गूगल एनालिटिक्स को आप ऑफ भी कर सकते हो, ऑन भी कर सकते हो, ऑप्शनल है, मैं ऑफ कर दे रहा हूँ। मैंने क्रिएट किया और ये आपको एक प्रोजेक्ट क्रिएट करके दे देगा। उसके बाद कुछ सेटिंग्स और भी हमें करनी है। सपोज करो उसको परमिशन देनी है, अपने firebase प्रोजेक्ट में परमिशन देनी है flutterflow को। अब देखो परमिशन, अब हम सिंपल लैंग्वेज में समझा रहा हूँ, ज़्यादा डिटेल में समझाऊंगा तो आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे। flutterflow क्या करता है, आपके firebase में जो डेटाबेस आपने सेटअप कर रखा है उसमें डेटा को पुश करता है, वहां से पुल करता है, रिट्रीव करता है, शो करता है, ठीक है। तो ये सब चीजें करने के लिए ना flutterflow को परमिशन देनी होती है। तो क्या करेंगे हम, अपने firebase में flutterflow के लिए हम परमिशन को दे देंगे, जिससे flutterflow इजीली काम कर सकता है आपके firebase के प्रोजेक्ट के साथ। तो सिंपली क्या करूंगा, मैं यहाँ पे कंटिन्यू करता हूँ और यहाँ पे मैं आ जाता हूँ प्रोजेक्ट ओवरव्यू में, प्रोजेक्ट सेटिंग। अब यहाँ पे मैं आता हूँ यूजर परमिशन। अब यूजर परमिशन में सबसे पहले क्या करना है, आपको एक मेंबर ऐड करना है। वो मेंबर कौन होगा, तो हमारा खुद flutterflow। आप यहाँ पे flutterflow की ईमेल आईडी डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, एक ईमेल आईडी डालता हूँ। ये flutterflow की ईमेल आईडी है जो आप डालना जब भी आप मेंबर को ऐड कर रहे हो। मैंने यहाँ पे ऐड किया और यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। इसका रोल मैं एडिटर रखता हूँ कि वो एडिट कर सकता है, एडिटर उसका रोल होगा। मैंने क्लिक किया और डन कर, और ऐड मेंबर आपको करना है। अब देखो मेंबर तो ऐड कर दिया, अभी भी कुछ परमिशंस बाकी हैं, अब वो देते हैं। अब उन परमिशन को देने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, आपको जाना पड़ेगा एडवांस परमिशन एंड सेटिंग्स में। मैंने क्लिक किया यहाँ पे और ये थोड़ी देर लगेगा खोलने में इसको। जैसे ही खुलता है आपको यहाँ पे भी दो रोल ऐड करने। अब देखो यहाँ पे आपको ना उस रो में आ जाना है जहाँ पे flutterflow का अभी आपने ईमेल आईडी ऐड किया है। तो इस रो में हमने किया है, तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, इसको मैं करता हूँ एडिट प्रिंसिपल, एडिट करता हूँ। यहाँ आपको ना उनके रोल डिफाइन करने पड़ेंगे। तो मैंने ऐड रोल किया और यहाँ पे सबसे पहले मैं देता हूँ सर्विस अकाउंट यूजर। मैंने इस पर क्लिक किया, थोड़ा सा आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे आ जाएगा सर्विस अकाउंट यूजर। एक रोल आपने ऐड कर दिया है, दूसरा रोल भी आपको ऐड करना पड़ेगा, वो है शायद cloud cloud service admin, cloud service admin.
Cloud functions, functions admin, cloud functions admin. ये दो रोल हैं जो आपको ऐड करने पड़ेंगे और दोनों रोल आप अगर ऐड कर दोगे उसके बाद आप सिंपली सेव पे क्लिक कर दो, ठीक है। ये पॉलिसी आपकी अपडेट करता रहेगा और मैं इसको अपडेट करता हूँ। अब सिंपली आपका काम क्या हो गया, खत्म हो गया परमिशन वाला, ठीक है। आपने परमिशन दे दिया है firebase में flutterflow को कि भाई आप अपने डेटा को पुश पुल कर सकते हो, तो मैंने आप इसको कर दिया क्लोज। अब क्या करना है, अब हमने डेटाबेस को सेटअप करना है अपने firebase के प्रोजेक्ट में। सिंपली मैं जाता हूँ इस पे और सबसे पहले मैं एक स्टोर क्रिएट कर लेता हूँ। सिंपल आप कुछ नहीं करना है, स्टोर पे मैंने क्लिक किया। अब देखो मैंने क्लिक कहाँ किया, फायर स्टोर डेटाबेस पे। अभी थोड़ा सा लोड होने में टाइम लगेगा और अभी हम कुछ कलेक्शन वगैरह नहीं बनाएंगे। आप सिंपली क्रिएट डेटाबेस, अभी हम डेटाबेस क्रिएट करके रख दे रहे हैं जिससे हम सेटअप करें तो वो ईजिली इंटीग्रेट हो जाए। तो मैं इसको टेस्टिंग मोड पे चलाता हूँ, अभी के लिए आप टेस्ट मोड पे चलाना, और इसको नेक्स्ट करता हूँ और इनेबल। ये थोड़ा सा टाइम लेगा और उसके बाद ये फिर हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया। अब देखो आपने क्या किया है, क्लाउड फायर स्टोर को सेटअप कर दिया है। अब आपको एक और चीज करनी है, स्टोरेज को भी सेटअप करना है। सिंपली जाओगे स्टोरेज टैब में, स्टोरेज टैब क्यों यूज होता है, अब देखो स्टोरेज टैब को खुद ही बताएगा। Storage, store and retrieve user generated files like image, audio and user के द्वारा जो भी चीजें अपलोड हो रही हैं वो यहाँ पे आके स्टोर होगी। तो आप इसको भी सेटअप कर देना टेस्ट मोड पे और नेक्स्ट कर देना और डन, ठीक है। ये भी थोड़ा सा टाइम लेगा सेटअप होने में। और वंस ये सेटअप अगर हो जाए तो सिंपली क्या करेंगे, हम इस प्रोजेक्ट की आईडी कॉपी करेंगे और अपने flutterflow के प्रोजेक्ट में डाल देंगे, ठीक है। अब देखो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, अगर हो रहा है होने दो अभी इसको, ठीक है। देखो ये हो रहा है, अब ये हो गया हमारा स्टोरेज भी सेटअप हो चुका है। अब आपको क्या करना है, अब सिंपली आपको इस प्रोजेक्ट की आईडी कॉपी करनी है और अपने flutterflow में डाल देना है। अब वो आईडी मिलेगी कहाँ, आप सिंपली इस सेटिंग के आइकन पर क्लिक करोगे, प्रोजेक्ट सेटिंग, और यहाँ पे आपको दिखेगा प्रोजेक्ट आईडी। तो मैं क्या करूंगा, इस प्रोजेक्ट आईडी को पूरे को कॉपी करता हूं और चलते हैं अपने flutterflow प्रोजेक्ट में। अब यहाँ पे आईडी मांगा था पहले, मैं डालता हूँ पेस्ट और कनेक्ट करता हूँ, ठीक है। अब मैं कनेक्ट करूंगा और ये कनेक्ट ईजिली हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो नीचे ये not deploy का ऑप्शन क्यों आ रहा है, अब ये कह रहा है कि firebase storage, अगर आपको firebase storage का भी यूज करना है अपने प्रोजेक्ट में तो इस इन की जो भी रूल्स है उसको डिप्लॉय करनी पड़ेंगे। तो आप सिंपली हमने firebase का जो स्टोरेज है पहले ही सेटअप कर लिया है वहाँ पे। अगर आपने सेटअप नहीं किया होता और तब आप डिप्लॉय करते तो ये एरर थ्रो करता, ठीक है। बट हमने पहले ही स्टोरेज का सेटअप कर लिया है, तो अब मैं अगर डिप्लॉय करूंगा तो ये एरर थ्रो नहीं करेगा। मैंने सिंपली डिप्लॉय पे क्लिक किया और येस करूंगा मैं, ये सिंपली डिप्लॉय कर देगा इन रूल्स को।
और वंस ये हो जाए उसके बाद आप सिंपली क्या करोगे, firebase की जो भी कॉन्फ़िगर फाइल्स है उसको ऑटो जनरेट करके जनरेट फाइल्स करोगे और सिंपली ये जितने भी इसके रिगार्डिंग कॉन्फ़िगर फाइल है वो आपको जनरेट कर रहा है। और एक बार ये हो जाने के बाद क्या होगा, आपके flutterflow प्रोजेक्ट में firebase इंटीग्रेट हो चुका है, ठीक है। अब इसके आप सारे फीचर्स जो भी यूज करना चाहते हो अपने एप्लीकेशन में यूज कर सकते हो ईजिली बिना किसी प्रॉब्लम के, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और इसमें कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो एक बार लाइक कर दो और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो अगर सब्सक्राइब कर दो। तो आज के लिए इतना ही, thanks for watching.
Reason why we lose.